मैं हूं इस समय कोटा के चंबल रिवर फ्रंट पर मौजूद, जिसका भव्य स्तर पर उद्घाटन आज कोटा में किया गया। इस मौके पर मौजूद rajasthan के कई कैबिनेट मंत्री, जिसमें वरिष्ठ मंत्री शांति धारीवाल, लालचंद कटारिया, बीडी कल्ला, प्रसादी लाल मीना, कई विधायक जिसमें रफीक खान, अमीन कागजी, कई नेता नेत्रियां मौजूद रहे। भव्य स्तर पर उद्घाटन इसका किया गया। सरकार का दावा है कि चंबल रिवर फ्रंट, जो कि एक भव्य तरीके से रेनोवेट किया गया है या फिर उसका जो डेवलपमेंट है, जो उसका विकास है वो किया गया है, इसकी लागत 1442 करोड़ रुपए आई है। हालांकि ये पूरा जो मामला है ये विवाद के घेरे में तब आ गया जब बीजेपी के नेता प्रहलाद गुंजल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दावा किया कि जो रिवर फ्रंट है ये सर्वोच्च न्यायालय और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के आदेशों का उल्लंघन है। जब इस बारे में कांग्रेस के नेताओं से बात की गई तो उनमें से कुछ ने कहा कि ये जो है पूरा रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट वो कानून का उल्लंघन बिल्कुल भी नहीं है, और ये भी कहा कि अगर बीजेपी को इस प्रकार कहना था, आरोप लगाना था, तो तीन साल में जब ये अंडर कंस्ट्रक्शन था, जब ये काम चल रहा था, तब लगाया जाना चाहिए था। हालांकि दो बजकर अट्ठाईस ए एम पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा जो ट्वीट आया उसमें उन्होंने अपना आज यानी 12 सितंबर का कोटा का दौरा इस चंबल रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट के उद्घाटन के द्वारा के दौरान शामिल होने का जो उनका कार्यक्रम था उसका रद्द होने की सूचना दी और उस वजह से विवाद जो है वो और घेरा गया। हालांकि पहले जिस तरफ मंत्री विधायक घूम रहे थे वहां पर उस तरफ मीडिया को जाने से मना कर दिया गया, पर बाद में मीडिया को वहां जाने से जाने की आज्ञा दे दी गई। पर जिस प्रकार से बीजेपी ने आरोप लगाया है और जिस तरह से इस पूरे मामले को लेकर विवाद उभरता हुआ सामने आ रहा था, उससे उसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात कही जा रही थी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी अभी तक नहीं हुई है। पर फिलहाल आप देख सकते हैं, ये चाहूंगा कैमरा पर्सन एक बार आपको दिखाएं, ये भव्य जो चंबल रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट है जिसकी लागत 1400 करोड़ रुपए से ज्यादा की बताई जा रही है, वो बन के तैयार है। और सरकार का ये मानना है कि कोटा, जिसको एक तरह से कोचिंग हब माना जा रहा था, न केवल rajasthan का पर देश भर का, जहां पे देश के अलग-अलग भागों से इंजीनियरिंग, मेडिकल की तैयारी करने बच्चे, टीनेजर्स आते थे, वो सरकार के मुताबिक इस रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट के बूते, सिटी पार्क के बूते यहाँ पर पर्यटकों के तौर पर लोग आ पाएंगे।